हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class 11th। class 11th का हमारे पास चैप्टर 3 कंप्लीट हो चुका है, miscellaneous रहती है हमारे पास। आज हम करेंगे miscellaneous exercise। Miscellaneous exercise के जो भी क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से करना। फर्स्ट है prove that two cos pi by thirteen cos nine pi by thirteen plus cos three pi by thirteen plus cos five pi by thirteen is equal to zero. ये हमें प्रूव करना है कि ये सब किसके इक्वल है, ज़ीरो के इक्वल है। हम क्या करेंगे, two cos pi by thirteen cos nine pi by thirteen plus cos three pi by thirteen plus cos five by thirteen, इन दोनों पे हम क्या लगा देंगे, cos C plus cos D का फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। Cos C plus cos D क्या आ जाएगा, two cos C plus D by two और cos C minus D by two. Apply किया, फर्स्ट को एज इट इज रख लिया, plus two cos C plus D. अब देखो एलसीएम दोनों का सेम है तो जो ऊपर डिजिट है वो प्लस हो जाएंगे, five plus three eight pi by thirteen और बाई में टू करते हैं तो टू आ जाएगा, टू से कैंसिल हो जाएगा, फोर पे क्या आ जाएगा, फोर पाई बाई थर्टीन आ जाएगा आपके पास। कॉस, अब C minus D three minus five कितना आ जाएगा, minus two pi by thirteen, by में टू है, टू से टू कैंसिल, और माइनस जब कॉस के एंगल में आता है तो वो भी क्या करता है, वो पॉजिटिव क्या आ जाएगा, पाई बाई थर्टीन। दोनों में हमारे पास कॉमन क्या है, कॉस पाई बाई थर्टीन और टू, हमने कॉमन ले लिया two cos pi by thirteen. यहाँ क्या बचेगा, cos nine pi by thirteen plus क्या बचेगा, cos four pi by thirteen. फिर से cos C plus cos D का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, cos pi by thirteen as it is ले लिया। अब cos C plus cos D two cos C plus D nine plus four thirteen by thirteen और बाई में टू लगा देंगे, थर्टीन से थर्टीन कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा pi by two. Cos nine minus four five, five pi by thirteen by two आ जाएगा। <clears throat> अब हमारे पास two cos pi by thirteen, two cos, ये हमारे पास क्या है पाई बाई टू और ये हमारे पास क्या आ जाएगा cos five pi by six, two cos pi by thirteen two. अब कोस पाई बाई टू की वैल्यू क्या होती है हमारे पास, जीरो होती है, तो इसकी वैल्यू हमने पुट कर दी zero multiply cos five pi by six, और जीरो की हम किसी के भी साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस क्या देगा हमें जीरो, और यही हमें प्रूव करना है कि ये पूरा का पूरा किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल। नेक्स्ट है question number two, prove that sin 3x plus sin x into sin x plus cos 3x minus cos x into cos x is equal to 0। पहले हम sin x को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, कैसे, sin 3x plus sin x into sin x plus cos 3x minus cos x bracket close cos x। Sin के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा, sin 3x into sin x plus sin square x हो जाएगा plus cos 3x into cos x minus cos square x, sin 3x sin x। अब ये हमारे पास एज इट इज लिख लिया, उसके बाद हमारे पास ऐसा क्या है cos 3x cos x, इसको भी एज इट इज लिख लिया, माइनस अब इन दोनों में से ये दो टर्म बच गई हमारे पास, इसमें से माइनस कॉमन ले लिया तो ये प्लस का हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, ये प्लस था ये क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स। इस टर्म को आगे लिख लेंगे cos three x cos x plus sine three x sine x minus cos square x minus sine square x. ये हमारे पास किसका फॉर्मूला है, cos A cos B plus sine A sine B. Cos A minus B का फॉर्मूला, ए हमारे पास थ्री एक्स और बी हमारे पास एक्स है, तो किसका फॉर्मूला लगा देंगे, कोस ए माइनस बी का फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। यहाँ पे क्या आ जाएगा, कोस ए हमारे पास क्या है थ्री एक्स और बी हमारे पास क्या है एक्स है, और cos square x minus sine square x किसका फॉर्मूला था, कोस टू एक्स का फॉर्मूला है ये हमारे पास। कोस थ्री एक्स में से एक्स जाएगा क्या बचेगा टू एक्स, तो क्या आ जाएगा cos two x minus cos two x, cos two x से कोस टू एक्स कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा आपके पास जीरो। नेक्स्ट है question number three, cos x plus cos y whole square plus sine x minus sine y का whole square is equal to four cos square x plus y by two. हमें ये दे रखा है कि cos x plus cos y का whole square plus sine x minus sine y का होल स्क्वायर। पहले तो हम इनका होल स्क्वायर ओपन करेंगे, कैसे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B, और ए माइनस बी का A square mine plus B square minus two A B. Open करो, A square cos square x plus cos square y plus two cos x cos y plus, इसी तरह इसका ओपन करेंगे, sine square x plus sine square y minus two sine x sine y. अब देखो cos square x plus sine square x इकट्ठा कर दिया दोनों को, cos square y plus sine square y plus और क्या बचेगा two cos x cos y minus two sine x sine y. ये किसके इक्वल है, वन के इक्वल, और ये भी किसके इक्वल है, वन के, प्लस दोनों में से टू कॉमन ले लिया, cos x cos y minus sine x sine y आ जाएगा। ये किसका फॉर्मूला है, कोस एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला है, क्या, cos x cos y minus sine x sine y. One plus one two plus two into, ये फॉर्मूला किसका आ जाएगा, कोस एक्स प्लस वाई का आ जाएगा। अब देखो दोनों में से टू कॉमन ले लेंगे, बाहर आ जाएगा, क्या आ जाएगा one plus cos x plus y. अब टू को हमने बाहर ले रखा है, अंदर क्या है one plus cos two A, cos two A का फॉर्मूला हमारे पास क्या है, two cos square A minus one. तो इस पे हमने फॉर्मूला अपना लगाया two cos square A means two A है तो हमारे एंगल का हाफ हो गया, एक्स प्लस वाई तो इसका हाफ क्या आ जाएगा, बाई में टू लगा दिया और माइनस से वन, वन से वन कैंसिल हो जाएगा, आपके पास क्या बचेगा two into two cos square x plus y by two, two two जा four cos square x plus y by two. और यही हमारे पास क्या है हमारी राइट हैंड साइड। इसमें हमें याद रखना है कि कोस स्क्वायर में अगर प्रूव करना है तो किसी भी तरह इसको ओपन करेंगे, कैसे, कोस स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, कोस स्क्वायर में कन्वर्ट करने के लिए हम इसको अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास question number four, इसी की तरह है हमारे पास question number four, cos x minus cos y का whole square plus sine x minus sine y whole square is equal to four sine square x minus y by two. सबसे पहले हम इसका होल स्क्वायर ओपन करेंगे, होल स्क्वायर ओपन करेंगे क्या आ जाएगा, कोस स्क्वायर एक्स माइनस का प्लस हो जाएगा cos square y minus a square plus b square minus two a b two cos x cos y plus इसी तरह ए माइनस बी का होल स्क्वायर यहाँ लगाएंगे, sine square x plus sine square y minus two sine x sine y. अब यहाँ पे देखो cos square x plus cos square y और दूसरी टर्म क्या है साइन स्क्वायर एक्स और साइन स्क्वायर वाई, इन दोनों को पीछे की साइड किया हमने, माइनस टू दोनों में से कॉमन आ गया, क्या आएगा cos x cos y plus sine x sine y. अब देखो cos square x plus sine square x plus cos square y plus sine square y minus two cos x minus y. ये फॉर्मूला किसका है, जब यहाँ प्लस है तो किसका होगा माइनस का होगा, और यहाँ माइनस है तो किसका होता है प्लस का। क्या आ जाएगा कोस एक्स माइनस वाई का फॉर्मूला है हमारे पास। Cos square x plus sine square x किसके इक्वल हो जाएगा वन के equal, cos square y plus sine square y किसके इक्वल है वन के equal, minus two cos x minus y, one plus one two minus two cos x minus y, दोनों में से टू कॉमन ले लेंगे, क्या आ जाएगा one minus cos x minus y, two हमने कॉमन ले लिया। फिर हमारे पास कोस टू वाई का क्या फोन, कोस टू एक्स का एक फॉर्मूला हमारे पास क्या है, क्योंकि हमें साइन में ही लेके आना है तो साइन का फॉर्मूला क्या है one minus two sine square x, ये हमारे पास फॉर्मूला है। वन माइनस इसकी जगह हमने क्या रख दिया one minus two sine square, angle का हाफ कर देंगे x minus y by two. अब देखो टू एज इट इज है, वन माइनस माइनस को ब्रैकेट के अंदर लेके जाएंगे तो ये क्या आ जाएगा माइनस, और माइनस माइनस से plus two sine square x minus y by two, one से वन कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा टू टू जा four sine square x minus y by two. और ये हमारे पास क्या है हमारी राइट हैंड साइड। नेक्स्ट है हमारे पास question number five, prove that sine x plus sine three x plus sine five x plus sine seven x is equal to four cos x cos two x sine four x. अब देखो इसमें हमें कन्वर्ट करना है cos x cos two x, x और टू एक्स कब आ सकता है ये देखना है हमें। हमने क्या किया साइन एक्स और साइन फाइव एक्स का ले लिया और साइन थ्री एक्स और सेवन एक्स का ले लिया। कैसे, फाइव में सेवन घटाएंगे फोर आ जाएगा और सेवन में से थ्री घटाएंगे तब भी फोर आएगा, तो एक टर्म हमारे पास कॉमन हो जाएगी। फिर देखो इस पे हमने फॉर्मूला अप्लाई किया sine x plus sine three five x, sorry sine five x की जगह हमने ये देखो फर्स्ट और थर्ड का कर लिया, सेकंड और फोर्थ को कर लिया, sine x plus sine five x और sine C plus sine D का क्या फॉर्मूला है two sine C plus D by two cos C minus D by two, apply कर दिया two sine C plus D x plus five x by two और cos C minus D five x minus x by two.
प्लस टू, इस पे भी ऐसे ही अप्लाई कर दिया, sine seven x plus three x by two और cos seven x minus three x by two, two sine five plus one six, six by two three, sine three x cos five में से वन जाएगा फोर, फोर बाई टू टू आ जाएगा cos two x plus two sine seven plus three ten, ten by two five x आ जाएगा और seven minus three four, four by two two आ जाएगा कॉस टू एक्स। दोनों में से कॉमन क्या आ जाएगा, two cos two x common आ जाएगा। यहाँ क्या बचेगा साइन थ्री एक्स प्लस यहाँ क्या बचेगा sine five x, two cos two x sine C plus sine D का फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, two sine C plus D by two five x plus three x by two और cos C minus D five x minus three x by two आ जाएगा, two cos two x two sine five plus three eight, eight by two four x आ जाएगा, cos five minus three two, two by two one आ जाएगा तो कॉस एक्स आ जाएगा। अब टू और टू की मल्टीप्लाई क्या आ जाएगी, टू टू जा four cos two x cos x और साइन फोर एक्स, और यही हमारे पास क्या है हमारी राइट हैंड साइड। नेक्स्ट है हमारे पास question number six. Question number six में आपके पास क्या दे रखा है, sine seven x plus sine five x plus sine nine x plus sine three x divided by cos seven x plus cos five x plus cos nine x plus cos three x is equal to ten six x के इक्वल हमें प्रूव करना है। कैसे, sine C plus sine D और नीचे लगेगा cos C plus cos D का फॉर्मूला। देखो sine C plus sine D का क्या फॉर्मूला है, two sine C plus D by two और cos C minus D by two, two sine seven x plus five x by two और seven cos seven x minus five x by two. इसी पे भी वही फॉर्मूला लगेगा, two sine nine x plus three x by two और nine x minus three x by two आ जाएगा। सेकेंड डिवाइड में क्या है, two cos seven x plus five x by two और cos seven x minus five x by two plus cos C plus cos D है, two cos nine x plus three x by two और cos nine x minus three x by two, two sine seven plus five twelve, twelve by two six x, seven minus five two, two by two x आ जाएगा cos x plus two sine nine plus three twelve, twelve by two six x, cos nine minus three six, six by two three आ जाएगा cos three x, two cos seven plus five twelve, twelve by two six x आ जाएगा cos seven minus five two, two by two cos x plus two as it is cos nine plus three twelve, twelve by two cos six x और cos nine minus three six, six by two cos three x. अब देखो ऊपर हमारे पास क्या कॉमन है, sine six x, sine six x और two, two sine six x common ले लिया, ऊपर क्या बचेगा cos x plus cos three x. इसी तरह नीचे हमारे पास क्या कॉमन है, टू और कॉस सिक्स एक्स कॉमन है, टू कॉस सिक्स एक्स हमने कॉमन ले लिया, क्या बचेगा cos x plus cos three x, two से टू कैंसिल हो जाएगा और इस पूरी टर्म से पूरी टर्म में कैंसिल हो जाएगी, क्या बचेगा Sine six x by cos six x और साइन बाई कोस क्या होता है, टेन सिक्स एक्स आ जाएगा। यही हमें प्रूव करना है। नेक्स्ट है question number seven, sine three x plus sine two x minus sine x is equal to four sine x cos x by two cos three x by two. Apply करेंगे sine three x plus sine two x minus sine x. Sine three x को अलग रख लिया, इस पे दोनों पे अप्लाई कर दिया sine two x minus sine x, sine C minus sine D का फॉर्मूला लगा देंगे two cos A plus B by two और sine A minus B by two. A plus B लिखो या साइन सी डी लिखो। साइन थ्री एक्स प्लस इस पे फॉर्मूला लगाया टू कोस, एक बार प्लस में लिखेंगे two x plus x by two और फिर sine two x minus x by two, sine three x plus two cos two x plus x कितना आ जाएगा थ्री एक्स बाई टू और साइन टू एक्स में से एक्स जाएगा एक्स बाई टू। हमारे पास क्या आया sine three x plus two cos three x by two और साइन एक्स बाई टू आ जाएगा। अब देखो two sine three x by two ये हमारे पास था sine three x, sine three x हमारे पास दे रखा है, साइन थ्री एक्स को हमने ब्रेक कर दिया किस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, साइन टू ए का फॉर्मूला। अगर इसके अकॉर्डिंग करेंगे तो टू ए का हाफ ए हो जाएगा, इसका हाफ क्या आ जाएगा two sine three x by two और cos three x by two, ये बनेगा हमारा इसके अकॉर्डिंग फॉर्मूला। तो ये अप्लाई कर दिया two sine three x by two और cos three x by two plus cos three x by two sine x by two, दोनों में टू कॉमन आ जाएगा और cos three x by two common आ जाएगा। यहाँ क्या बचेगा sine three x by two plus sine x by two, ये बाहर है हमारे पास two cos three x by two. अब अंदर देखो हमारे पास क्या आ जाएगा sine C plus A sine D, sine C plus sine D का क्या फॉर्मूला है two sine C plus D by two और cos C minus D by two, two sine C plus D three x by two plus x, x by two divided by two cos three x by two minus x by two divided by two, ये एज इट इज रहेगा two cos three x by two multiply two. देखो थ्री एक्स दोनों का बेस सेम है टू, तो थ्री एक्स प्लस एक्स कितना आ जाएगा four x, four x by two कितना आ जाएगा टू एक्स और टू से टू कैंसिल होके क्या बचेगा एक्स इन टू थ्री एक्स में से एक्स बाई टू माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा टू एक्स बाई टू और डिवाइड में कौन है टू है हमारे पास, तो टू से टू कैंसिल हो गया, क्या बचेगा हमारे पास एक्स बाई टू। यहाँ पे क्या आ जाएगा cos x by two, two two जा four cos three x by two और कॉस एक्स बाई टू और साइन एक्स, और यही हमारे पास क्या थी हमारी राइट हैंड साइड। ये थे हमारे question number one to seven. Next question हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Okay, thank you.